अब बनने लगे हैं मकान गाय के गोबर से निर्मित की गई इट से हमारे आथ में दो इटे हैं और दोनों को आप देख रहे हैं गाय के गोबर से निर्मित की गई हैं इनके मकान इको फ्रेंडली होंगे इट को बनाना भी बहुत आसान है जिसे हम दिखा रहे हैं भारतवर्स के तमाम प्रदेशों में अब लोग गाय के इट से गाय के गोबर से जो बड़ी इट है उसके मकान बना रहे हैं यह इट ऐसा ही है आप देख रहे हैं आई यह मैं इस वस्थान पर लेचलता हूँ इट में क्या-क्या है इसके बनाने का तरीका क्या है इसको ब्यावसाय की दृष्टी से कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है उसुबलाब यानि इससे पैसे कैसे कबाया जा सकते हैं इट भठे अब धिरे धिरे परियाबरन संद्चन की दृष्टी से बहुत नाकाम सिध्ध हो रहे हैं कोड का लगातार अंकुस लग रहा है इट भठे बंद हो रहे हैं सड़क के किलारे अस्थापित नहीं किया जा सकते हैं मानक की पूर्ती नहीं की जा सकती इट उनके महांगे भी हो गए हैं ऐसे में लाख सवा लाख रुपे में इट निर्मान कैसे किया जा सकता है और घर बैठे आप इट निर्मान करके कैसे बेज सकते हैं कैसे मकान बना सकते हैं आईए इसके बारे में हम बताते हैं तमाम योजनाये हैं भारत सरकार ने मुद्रा लोन सहीत और प्रधार मंतरी रोजगार योजना और तमाम योजनाये चलाया है ऐसे में खादी की रामयोद्योग भी है जिसमें सैकड़ों प्रकार के रोजगार बताए गए है और आसान किस्तों पर आसान ब्याज पर आपको रिड़ भी मिल रहा है अगर आना कानी हो रही है तो उसमें आपको लड़ने क्या वसकता है आईए हम फिलहाल इट गाय के गोबर और मिट्टी और कई चीजे चुना मिल करके गिट्टी मिला करके गाय के गोबर से इट कैसे बनती है और इसका मकान कैसे बनता है आईए हम बात करते हैं दिखाते हैं इसको पकड़ो बिटा अब हम आ गए हैं उन मसीनों के पास यह मसीने देख रहे हैं मिक्चर मसीन है जिसमें मिला है जाएगा और मिला करके इंट का निर्मार होगा यह डीजल से भी चलेंगी और मोटर से भी चलेंगी अब हम बात करते हैं कैसे इनका निर्मार होता है और इनका निर्मार का तरीका क किया है और किस तरह से कार्गरसी थो olhar ही है क्या नम है सबस्क्रद एक कि गाए केक मलब देखे क्या है कि तो इसको सबसे कम लागत में कितने में अस्थापित किया जा सकता है सबसे बड़ी लागत क्या है तेकिन मिनिमम मिनिमम आप 50-60,000 आप शुरू कर सकते हैं सब से आधा 30 लाग रुपे का सर और सबसे कम साथ हजार से सुरू कर सकते हैं तो हम चलते हैं पहले साथ हजार और फिर उसके बाद एक लाग नेड़ लाग दो लाग कई प्रकाईर की मसीन होगी अच्छा तो हम पहले देखते हैं कि इत का निर्मार कैसे होता है तो एक तो गाय के गोबर से आप बनाते हैं और दूसरे आप सिमेंट बालू और कंक्रीट और क्या-क्या चीजिए अगर आपको ओनली फ्लाइस की बनानी है तो इसमेंट मिला लिया पानी मिला लिया और बालू मिला लिया अब दोस्तों यह है गाय का गोबर और इसमें क्या- जी सीट से दिवाल खड़ी होगी, दिवाल के ऊपर चपर और खपरेल और जो भी, इको फ्रेंडली जैसा भी बनाना चाहें, तो सरमा जी इसमें क्या-क्या डला है, सर ये क्या है, ये सेकिंड मेट्रेल है, मतलब इस मशीन में दो-तीन तरीके का ब्रिक बना सकते हो, सबसे प अगर आप से मिक्स करके भी अगर ब्रिक बनाना चाहते हो, तो वह ब्रिक बन जाएगा, अच्छा दो प्रकार का है, एक ठो गोबर, मिट्टी, चूना ये सब मिला करके, और दूसरा सिमेंट, गिट्टी, बालू, पानी से उसको मिला करके, घोल बना करके, और फिर इट ब कितने अच्छे होते थे हमारे मिट्टी के घर, कहीं कहीं बच गए है, अब समाप्त हो गए, और मिट्टी के घर, खप्रेल वाले घर, कितने कारगर होते थे, अब आप यह देख रहे हैं, इस साचे में भर दिया गया, फिलाल चार इट एक बार में बनेगे, नच्छे बच्छे लगांपग या,लाल बड़ान को फिलिए, nggak wild मैं pro पिलाक्रभ भूल, खिलावी, यह अगर निया तैयार हो गया फिर अगला डाला जाएगा फिर अगले साच्या में निकाल करके अगर दोंगे इसके अंदर जो था गोबर था चुना था और मिट्टी था और पानी यह मेश्रन था अभी जो सेकेंड है नेक्स्ट वाला वो ओनली सिमेंट का है और उसमें फ्लाईयस है और बालू है और पानी है तो मतलब एक ही मसीन से आपने यह ब्रिक्स बना लिया और इस ही मसीन से करते हैं पानी करते हैं पानी पिए वह उत्ना पंक रखाए गार और यह एक में अगर कैर जो तो काम भी फटापहों गा है सिमेंट के एट्व क्या करते हैं आस जमा कि लेके आते हैं और जमा किंग और रहता है उनको चार पेले ऊबस को इसको नी पटोड पानी पिला ना परता है इसको नि इसको में चेहँ कर सकता पानी का छीड़काओ करके जैसे उसे चीड़काओ करते हैं चाहे जैसे भी करें जैसे वहाँ सुईदा हो और इसके अंदर के आए जैसे महाँ 943 मतलब 1000 स्क्वार फिट में आपने लगा लिया उसके लिए आपको बड़ी जगे चाहिए उसमें पॉलीशन भी है इसमें पॉलीशन नहीं है फिर तमाम सब सरकारी अपचारिक ताएं है और इसमें तो उस तरह का है उसको आप अर्बन एरिया में जो रूरल एरिया उर्बन एरिया वहां पर लगास्ते आपको लेबर भी वहां पर एडवांस पेसा देखने पड़ेगी बहुस पाचास बेज़वा यह प्रका है यह भी चार किजी चे का मिल जाएगा आठका ची आठका मिल जाएगा अच्छा हाँ अभी अभी हमने इसमेंट गा और इसका ब्रिक बनाया है अब इसको क्या करेंगे तीन चार दिन के लिए सूखने के लिए छोड़ देंगे और पानी पिलाते रहेंगे फिर आप इसको सेल कर सकते हैं अब यह बोट आसान गाम है इसको कोई भी कर सकता है अपने घर बेठे परिवार के लोग कर सकते हैं और दोनों जो जो प्रोड़ के दिशा में एक बड़ा काम है सर्मा जी बताएं कैसे संपर्क करेंगे लोग मसीनों को अच्छा मसीने यह मसीने हैं जैसा कि आपने बताया साथ हजार से सुरू हो कर कि और बीस बाइस लाग तक लोग हैं तो यह मसीन है मिक्चर वाली और यह है और कौन सी मसीन यह दो भी ब्र ब्रिक मनेगा इसमें यह लगब 2,5 मौट यह से बड़ा मसीन जिमां यह टेंन इसमें एक बार में चेह बरीक का प्लांट ए इस पर बाररा लाग का प्लांट ज़या बनेगा और यहां से में आपर जाएगा आप यहां यहां रहेगा आगे में ऩफे फिर जाएगा और उसमें से फिर जाएगा wanna यहां पर यहां से पहां निकलें गा Akras ब्ढ़दे मसिन के तरहले ऋप्रों कई उसका हएगा और ऊस अडर जाएगा हां यहां से लिदेल के आट है शेकी अपर सबक्रेट फिर नहगा है remembering यह पंद्र लाग ट्रीट का इसके अलावा हमारे पास दूसरा भी है यह पांच लाग रूपे गा है कि इस में क्या है मशीन और मिक्सर दोनों प्लस है अच्छा मदलब आप इसको इंजन से भी चला सकते हो उप्लस टायर लगे हों है एक जगे से दूसरी जगे भी ले जा सकते हो, किराय पर दिना चाते हो रेंट पर तो आप वो भी इसमें कर सकते हैं, मतलब सबी लोगों के लिए हमारे पास कुछ ना कुछ है, जैसा अपने घर पर लोग बनमाना चाहें, तो मसीन उनके घर जा सकती है, और वही निर्मार कर स पर लिए मशिन बहुत बेटर है, ऐसा, कैसे समपर करेंगे लग कोई नंबर, सर हमारे जो नंबर है, वो डबल नाइन टू नाइन वन फाइब सेवन फोर टू या अमारे टोल फ्री नंबर है, और मैं यह कहूंगा, कि SK इंड़स्ट्री अमारी कंपनी नामें बिलवारा र उद्यो को कर लेंगे, तो फिर आप हमारे या से परचेज कर सकते हो या लगा सकते हो इस उद्यो को आप, सरमा जी एक पढ़े लिखे युवा है, इनकी मनसा है कि देश से बेरोजगारी खतम हो, और जिस मनमिजाज के लोग हैं, वो ऐसा बेवसाय करें, लेकिन ऐसे आख म पंद्रा जार, माल ये जाडू बनाने की मशीन हो गई, चुना ट्यूब बनाने की मशीन हो गई, पापड बनाने की, चपाती बनाने की, तो ऐसा काई, डेट सु टाइप के हमारे पास उद्ध्यो हो गए, तो जब वो यहां आएंगे, तो हो सकता है उनको ये एक लाग रुपे का तो आपका दो तीनी जार पर किराय और लग जाएंगे, एक बार फिर से टोल फ्री नंबर बता दी, हमारे टोल फ्री नंबर है, डबल नाइन टू नाइन वन फाइप सेवन मन फोर टू, भिलवाडा, बिलवाडा राजिस्तान, जी सर, तो दोस्तों य देर किये हुए, इसकी सुरुवाद कर दे, सरकारी नुगरियां तो सभी को नहीं मिलेगी, और इंतजार में लोग उमर गमा देते हैं, फ्रस्टेशन के सिकार होते हैं, और तरह-तर के कूब विचार मन में आते हैं, इसलिए हमने दिखाया गायक के गोबर का इट, और सिमे रोजगार स्रिजन के दिशा में, यह हमारी फंडामेंटल ड्यूटी, नमस्कार.